दोस्तों मैं आज हूँ suyash aquarium में और आज मैं इनके पास imported aquarium जो रहते हैं अलग अलग ब्रांड के, तो वो मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। आप देख सकते हो अलग अलग कंपनी के यहाँ पे imported aquarium है, अलग अलग साइजेस के हैं, तो सारे हम लोग कवर करने वाले हैं। उसके साथ हम लोग टर्टल जो ट्रे रहते हैं टर्टल के लिए आते हैं, मोल्डेड टैंक है, बाद में बाउल्स है, बेटा फिश का टैंक है और अलग अलग एंटिक्स अभी टैंक निकले हैं जो वॉल के लिए रहते हैं, बाद में अलग एक्रेलिक में आते हैं, वो भी हम लोग कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। काफ़ी आपको इस वीडियो में अलग अलग जानकारी है, अच्छी अच्छी जानकारी है, टैंक रिलेटेड आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम लोग मुलाकात करते हैं suyash aquarium के ओनर से, जिनका नाम है सुयोग भागवत। सुयोग सर, तो काफ़ी अच्छा लगा आपके पास आके और फिर से हम लोग है वीडियो शूट कर रहे हैं और इस बार हम लोग अलग जो है टॉपिक लेके आए हैं imported tank का। तो मैं देख रहा हूँ आपने काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो अलग अलग वेराइटीज़ के अलग अलग ब्रांड के aquarium है आपने रखे हैं। तो हम लोग एक एक करके है पूरा हम लोग है वो aquarium है वो कवर करने के लिए स्टार्ट करते हैं। आपका ratnagiri में है तो पूरा मैंने Address है वो डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया है और Location भी मेंशन किया है। तो जिसको भी जो भी रिक्वायरमेंट रहेगी aquarium की तो यहाँ पे वो ज़रूर विजिट कर सकते हैं वाया Location. तो सुयोग सर हम लोग स्टार्ट करते हैं आपके फर्स्ट टैंक से, aquarium से।
ये सोबो का टैंक है, ये 50 लीटर का टैंक है। इसमें आपको एक LED मिलेगा, ट्यूबलाइट, उसमें 4 कलर मल्टी कलर LED मिलेगा ये।
बराबर।
उसके बाद एक फिल्टर मिलेगा जो टॉप फिल्टर जैसा अपना वर्किंग करता है, ये आप देख सकते हो इसमें।
बराबर।
और उसके साथ आपको बेंडिंग ग्लास का ये जो टैंक है, इसमें दिखने में एक अच्छा लुक आता है उसको। ये आप जब रखोगे तो इसका जो एक बढ़िया क्वालिटी का लुक है, इसके लिए imported tank को ज़्यादा डिमांड बढ़ गया अभी मार्केट में।
यस, बराबर। हाँ।
हम जो ग्लास में बनाते हैं उससे ये अच्छा दिखता है, इसके लिए थोड़ा डिमांड मार्केट में ज़्यादा है।
अच्छा, ये क्या बीत आता है सर, मतलब इसका अगर लेंथ में अगर काउंटिंग करेंगे तो?
लेंथ में काउंटिंग करोगे तो 1.75 फीट के करीब है और हाइट करीब करीब 1.5 फीट का है।
अच्छा, इसमें ऐसा मतलब एग्जैक्ट इसका लेंथ वगैरह ऐसा कवर नहीं ना होता?
नहीं, ये कस्टमाइज टैंक आता है, तो आपके यहाँ पे जो साइज रहेगा तो लेंथ और ब्रेड्थ में आपको मिलेगा, हाइट में थोड़ा कंफ्यूजन है, मीन्स कुछ कस्टमर के पास हाइट कम वाला लगता है उनको, लेकिन हाइट में हम कुछ कर नहीं सकते, हाइट को आपको एडजस्ट करना पड़ेगा।
हाँ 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 हाँ, बराबर।
बाकी लेंथ में और ब्रेड्थ में आपको जैसा चाहिए वैसा मिल सकता है।
मिल जाएगा।
हाँ, ये और साइज में आता है सब टैंक, प्रॉपर साइज नहीं रहता है।
और सर अच्छा, और ये सर यहाँ पे
यहाँ पे एक 1.5 फीट का टैंक है, करीब करीब 60 लीटर का टैंक है। ये Xilong कंपनी है।
बराबर।
ये यहाँ पे इसमें भी वैसा ही लाइट, टैंक, कवर, फिल्टर सब आपको मिलेगा। दिखने में लुक में ये थोड़ा अलग है, इसका हाइट और लेंथ ब्रेड्थ थोड़ा अलग है।
यस यस।
हर कंपनी अपने हिसाब से उसको एक लुक देती है। टेक्निकली जो थिकनेस ऑफ the glass और क्लैरिटी उसके ऊपर आपको डिपेंड करेगा कि आप कौन सा लोगे। इसमें कलर बहुत सारे आते हैं, रेड, वाइट, ब्लैक, येलो, ये कलर अवेलेबल है Xilong में।
अच्छा। ये भी सेम है क्या सर?
हाँ, ये दोनों एक ही कंपनी के दो अलग कलर और दो अलग कलर है, अलग अलग कलर।
एक ही कंपनी के हैं और एक ही साइज में है, अलग अलग कलर भी है ना? अच्छा। और सर ज़्यादा का अभी इसका डिमांड बढ़ा है ना?
हाँ, अभी तो 2 साल से मैं बेच रहा हूँ ये, अच्छा डिमांड है इसकी।
हाँ हाँ। और सर इनका रेंज कहाँ से स्टार्ट होता है?
रेंज हमें अभी ये जो छोटा साइज का करीब करीब समझो 1 फीट का टैंक है तो 1 फीट का टैंक करीब करीब 1500 से बड़ा साइज का अपना 3-3.5 फीट का टैंक 10,000 तक आपको मिल जाएगा।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, मतलब 1500 से 10,000 रहता है।
ये रेंज है तक।
और कैसे एज पर स्टॉक वो वेरी होते रहता है ना प्राइसिंग?
हाँ, ये इंपोर्ट में आता है तो थोड़ा इसमें कलर वगैरह आपको अलग अलग मिलेगा और कुछ स्टॉक अवेलेबल नहीं रहते कभी कभी।
बराबर बराबर।
जो नया स्टॉक आएगा उसमें आपको कलर जैसा चाहिए वैसा मिल सकता है।
हाँ। तो दोस्तों suyash aquarium का मैंने कॉन्टैक्ट नंबर है डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो प्राइसिंग के लिए आप इनको आप कॉल कर सकते हो। ऑलरेडी प्राइस रेंज बताया है, एज पर स्टॉक रहता है वो प्राइसिंग वो चेंज होते रहता है कि अभी वीडियो हम लोग आज बना रहे हैं, अगर आप 2 महीने के बाद 3 महीने के बाद देखोगे तो तभी स्टॉक अलग रहेगा, तो उसका प्राइस अलग रहेगा। तो इसके लिए प्राइसिंग के लिए कंफर्मेशन के लिए आप कॉल कर सकते हो suyash aquarium को। डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर मेंशन किया हुआ है। अभी हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। ये अच्छा ब्यूटीफुल सा एक टैंक है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा पर्सनली।
ये सोबो का ही 75 लीटर का एक टैंक है, तो इसमें भी हमें अलग अलग साइज में मिलेंगे।
अच्छा।
फिलहाल हमारे पास 3-4 साइज़ के अवेलेबल हैं।
हाँ हाँ।
1 फीट का अवेलेबल है, 1.5 फीट का अवेलेबल है, 2 फीट का टैंक अवेलेबल है।
यस।
ये लेंथ में 2 फीट का है, इसका हाइट 1.5 फीट का है और ब्रेड्थ जो है चौड़ाई वो करीब 1 फीट का है।
अच्छा, 2 फीट का है। अच्छा, 1 फीट का है। सर सोबो और Xilong तो काफ़ी अच्छा चलता है, पर ब्लू पेट भी अभी काफ़ी डिमांड में है, उसके अलग अलग एक्सेसरीज भी आते हैं, तो वो है क्या अपने पास?
हाँ, हमारे पास अभी ब्लू पेट का भी अवेलेबल है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हो ये रेड कलर का जो टैंक है वो ब्लू पेट नहीं है।
अच्छा।
ये भी अच्छा है क्वालिटी।
यस
अलग कंपनी का अलग अलग लाइट रेशो रहता है। मीन्स कुछ लोगों को ब्लू पेट का पसंद है, कुछ लोगों को Xilong का पसंद है, कुछ लोगों को सोबो का पसंद है।
यस यस, बराबर।
तो सब एक ही जगह पे हम बेचने का ट्राई कर रहे हैं।
हाँ हाँ। यस यस।
तो हमारे पास ब्लू पेट का छोटा साइज, बड़ा साइज, medium size, all size में मिलेगा।
छोटा साइज में भी है क्या ये?
ये ब्लैक कलर में है, ये 1 फीट का साइज है, ब्लैक कलर में।
अच्छा, कौन सा साइज है? अच्छा।
तो इसमें भी सारा सर लाइट आता है क्या?
हाँ, ये भी इनबिल्ड है सब, light, tank, cover, filter.
अच्छा अच्छा।
Cover अपने को ये फाइबर में मिलेगा।
और इसमें सब आता है ना, फिल्टर वगैरह सब कुछ आता है ना?
हाँ, filter, tank, light, cover, filter आता है। हम उसके साथ बाकी का जो रिक्वायरमेंट रहेगा वो कस्टमर के हिसाब से दे दे।
यस। तो दोस्तों देखो काफ़ी अच्छा लग रहा है। काफ़ी हमारे जो व्यूअर्स है वो अभी कैसे त्योहारों में टैंक्स लेते हैं, तो ऐसे आप छोटे आप टैंक्स हैं, ये देखो काफ़ी मतलब ब्यूटीफुल एलिगेंट लुक इसका है। तो ऐसे आप गिफ्ट भी कर सकते हो ऐसे छोटे टैंक को। ईद आता है, दिवाली आती है, अभी गणपति है, तो ऐसे आप गिफ्ट भी कर सकते हैं ऐसे छोटे टैंक, और काफ़ी अच्छा लगता है। लाइक बेटा फिश के लिए या फिर अगर कोई स्मॉल कम्युनिटी है तो उसके लिए आप ये ले सकते हो। और ऐसे बड़े सेटअप मतलब बड़े फिश के लिए भी आप ले सकते हो ऐसे बड़े बड़े टैंक।
ये बड़ा साइज का जो टैंक है उसमें हम लाइट लगा के कैसा लुक आता है वो देखेंगे अभी।
चलेगा सर।
लाइट के बिना उसका क्वालिटी इतना अच्छा नहीं दिखता है। अभी आप ही देख सकते हो कि उसका लुक कैसा आता है।
हाँ यस।
एक्स्ट्रा क्लियर ग्लास है उसका, और उसके बाद हर एक LED के कलर के हिसाब से हमें लुक में अच्छा दिखेगा ये।
एक ये सोबो फर्स्ट है ना, उसके बाद भी
हाँ, ये फर्स्ट वाला सोबो है, सेकंड वाला Xilong है और थर्ड वाला ब्लू पेट है।
हाँ अच्छा,
तो हर किसी के लुक के, जिसको जो लुक पसंद आएगा वो क्वालिटी वो ले सकते हैं।
तो काफ़ी अच्छा लग रहा है सर, लुक में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है।
हाँ,
इसमें आप एक स्मॉल अच्छा फिश रखोगे तो काफ़ी मतलब वो इसका जो कवर वगैरह है या फिर एक कर्व में भी है,
अभी कैसा रहता है, इंटीरियर लोगों का अच्छा रहता है तो उसमें दिखने के लिए ये शोभा आता है और अपने घर का जो लुक है वो अच्छा दिखेगा इसमें।
हाँ दिखने के लिए काफ़ी अच्छा लगेगा। सर आपके पास स्मॉल साइजेस में भी है क्या?
हाँ, मेरे पास स्मॉल साइज में भी टैंक्स अवेलेबल है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो स्मॉल साइज में जो aquarium आते हैं वो है। सर इनका क्या साइज है?
ये भी 1 फीट के करीब वाले टैंक्स है सब, और साइज में आते हैं।
हाँ हाँ।
तो हर कंपनी के हिसाब से अलग अलग साइज है। पहला वाला जो दिख रहा है वो करीब एक फीट बाय 1 फीट का है और 7 इंच का उसका ब्रेथ है।
बराबर।
सेकंड वाला भी वैसा ही है और थर्ड वाला जो दिख रहा है वो थोड़ा बड़ा है साइज।
अच्छा अच्छा। जैसे मैंने बताया कि आप एक गिफ्ट भी दे सकते हो, मतलब आपके कोई रिश्तेदार है, रिलेटिव्स है या फिर फ्रेंड है जो aquarium उनको हॉबी अच्छा लगता है, aquarium fish रखना अच्छा लगता है, तो उनके लिए आप एज अ बर्थडे गिफ्ट या फिर ईद में, गणपति फेस्टिवल में, दिवाली आएगा तभी, तो ऐसे आप स्मॉल aquarium है आप गिफ्ट कर सकते हो।
इसमें और एक बेनिफिट है कि आपको अगर ट्रांसफ़र करने का, लेके जाने का है तो बॉक्स में डाल के आप इजीली लेके जा सकते।
हाँ हाँ। अच्छा हाँ हाँ, इजीली कैरी कर सकते हैं ना।
अपना ग्लास का जो रहता है वो थोड़ा डिफिकल्ट रहता है हैंडलिंग में, तो ये अच्छा इसका एक मेन बेनिफिट है कि अगर कोई ट्रांसफर मीन्स एक गांव से दूसरे गांव जाने वाला है तो ये aquarium आप इजीली आपके ट्रांसपोर्ट में से, बस में से, कहाँ से भी लेके जा सकते हो साथ, ये बेनिफिट है।
हाँ, नहीं डेलीगेट भी रहता है और डिफिकल्ट। हम्म हम्म। यस यस। हाँ, ये सही आपने एक पॉइंट, मतलब इजीली कैरिएबल भी है।
और उसका ब्रेकेज भी उतना ज़्यादा नहीं रहता है।
नहीं आता है।
अपना ग्लास है, जरा भी इधर इधर हुआ तो टूट जाता है, तो वो एक बेनिफिट मेन है, इसीलिए हम ये भी रिकमेंड करते हैं।
हाँ हाँ।
अभी ग्लास टैंक तो बेचे जाते ही है, लेकिन उसके साथ ये भी अभी बेचने को चालू किया।
यस। हम्म। Yes yes yes. सर आजकल ज़्यादा डिमांड बढ़ा है कि एक बेटा का टैंक का जो आप ये हमने इंट्रो में दिखाया।
हाँ, तो बेटा टैंक भी हमारे पास अवेलेबल है, वो भी दिखाएंगे आपको।
यस।
ये देख सकते हो आप, यहाँ पे बेटा टैंक्स है, कुछ एक्रेलिक में आते हैं, फाइबर में आते हैं, और वॉल माउंटिंग करने वाले भी हैं।
हम्म। बरोबर।
ये देख सकते हो, इसमें आप एक बेटा आराम से रख सकते हो, पानी भी क्लियर दिखेगा, एक्स्ट्रा क्लियर क्लैरिटी है।
हम्म। बरोबर। हम्म। बरोबर।
उसके बाद ये पार्टीशन वाला भी एक टैंक है बेटा के लिए, उसमें आप दो पार्टीशन दिया हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
अगर आपको एक मच्छी रखने का है तो सिंगल रख सकते हो, और पार्टीशन करके मेल फीमेल भी रख सकते हो।
हम्म।
बाद में ब्रीडिंग के लिए आप इकट्ठा करके ब्रीड भी कर सकते हो इसमें, लेकिन जो फ्राई रहेंगे उसको आपको अलग टैंक में, बड़े टैंक में शिफ्ट करना पड़ेगा।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ। यस यस यस। उसको तो अलग से आपको शिफ्टिंग, बराबर।
ये ब्रीडिंग बॉक्स जैसा भी यूज़ कर सकते हो आप, गप्पी जैसे फिश जो रहते हैं ब्रीड करने वाले, बच्चे देना, उनके लिए ब्रीडिंग बॉक्स करके भी यूज़ कर सकते हो।
हम्म हम्म हम्म। हाँ।
ये एक वॉल के ऊपर हैंगिंग करने वाला बाउल है, ये भी गिफ्ट देने के लिए अच्छा है।
बराबर। हाँ।
और इसमें भी हाफ राउंड है, तो एक बेटा फिश है जो एयर ब्रीदर मच्छी है, मीन्स गुरामी जैसे, वो आप इसमें रख सकते हो, ये भी अच्छा दिखता है।
हम्म। बराबर।
ये भी नया है मार्केट में।
यस।
उसके बाद एक एक्रेलिक का टैंक है, ये थोड़ा उसको एक शाइन है अपने खुद, और इसमें भी आप betta fish जैसे जो फिश है वो रख सकते हो, गिफ्ट के देने के लिए अच्छा है।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। यस।
इसका भी डिमांड अभी बढ़ने लगा है, क्योंकि कुछ जो जगह ज़्यादा नहीं है उनके पास रखने के लिए ये अच्छा है।
हम्म। कैसे कि अभी हमने imported tanks है वो कवर किए, बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स रहते हैं उनके पास फिल्टर भी रहता है, लाइट भी रहता है, बट उनको मोल्डेड में चाहिए रहता है, तो वैसे आपके पास कुछ है क्या?
हाँ है ना हमारे पास। ये अभी आप देखोगे यहाँ पे, तो ये ऐसा ही टैंक है जो मोल्डेड टैंक में imported में आता है, वैसा ही imported tank है, जिसके ऊपर सिर्फ आपको टैंक, ग्लास टैंक मिलेगा, जिसके ऊपर आप आपके यहाँ पे जो एक्सेसरीज है वो यूज़ करके लुक में imported जैसा लुक आपको मिलेगा।
हम्म। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। बराबर।
मीन्स जो इनबिल्ट टैंक हमारे पास आते हैं उसके बदले ये टैंक भी आप घर में लगा सकते हो।
हम्म। अच्छा।
कुछ अभी लोग हैं जो प्लांटेड टैंक करना चाहते हैं, जिनको ऊपर से कवरिंग नहीं करने का है, तो अभी एलईडी का लाइट्स आता है, हैंगिंग लाइट्स, जो लगा के आप इसमें प्लांटेड टैंक भी बना सकते हो।
हम्म हम्म हम्म। बराबर। हाँ हाँ बराबर। इसमें क्या साइज इसमें आते हैं?
इसमें भी 1 फीट से मिला के 1 फीट, 1.25 फीट, 1.5 फीट, 2 फीट तक मेरे पास अभी अवेलेबल है।
अभी ये एट प्रेजेंट कौन सा है?
ये हमारे पास 15 इंच का है।
अच्छा, 15 इंचेस का है।
हाँ, ये 13 इंच का है, 12 इंच का है, और उसके बाद ये आपको 20 इंच का मिलेगा, और वो भी करीब करीब 20 इंच का ही है, हाइट में थोड़ा फर्क है।
और ये? हाँ हाँ बराबर। और वो? अच्छा। तो ऐसे मोल्डेड भी रहते हैं आपके पास?
हाँ, ये सब भी अवेलेबल है हमारे पास।
यस यस। बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स रहते हैं कि उनके पास स्पेस कम रहता है, छोटा सा ही स्पेस रहता है और उनको एक ही फ़िश रखने का रहता है, जैसे बेटा फिश हो गया।
बराबर।
तो आपके पास बाउल है क्या? मतलब स्पेस की कमी रहने के कारण उनको बाउल ही लेना पड़ता है, तो वैसा है क्या आपके पास?
हाँ हाँ, हर साल में क्या होता है कि कुछ लोगों के पास ज़्यादा जगह नहीं रहती है, मीन्स ऐसे कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स हैं जो रूम के ऊपर रहते हैं, तो उनको ज़्यादा खर्चा भी कम करने का रहता है, तो उनके लिए ये बाउल जैसे अलग अलग साइज में ग्लास बाउल हमारे यहाँ पे अवेलेबल है, जिसका कॉस्टिंग भी थोड़ा कम है और उसमें आप एक मच्छी को अच्छी तरह से पाल सकते हो।
बरोबर। हाँ बरोबर
मीन्स बेटा फिश जैसा वैरायटी है और गुरामी है, वो आप बाउल में रख सकते हो।
बरोबर।
बाकी जो मच्छी है वो हम रिकमेंड नहीं करते कि बाउल में रखो, क्योंकि जिसको जो मच्छी बड़ा साइज का है उनको प्रॉपर ऑक्सीजन और जो पैरामीटर्स है वो अगर नहीं मिलेंगे तो वो मर जाएगा।
बरोबर।
इसके लिए बाउल रिकमेंडेशन तो हम नहीं देते, लेकिन जो मच्छी इसमें रह सकता है वो रखने के लिए कुछ प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ हाँ।
मीन्स बेटा फिश आप इसमें रख सकते हो,
और ऐसे बड़े बाउल लेंगे तो गुरामी वगैरह हम लोग एक एक हाथ।
रख सकते हो। जिसको ऑक्सीजन मीन्स जो एयर ब्रीदर मच्छी है वो इसमें रख सकते हो, लेकिन इसमें हम अगर टाइगर शार्क या पंगेशियस रखेंगे तो उनके लिए वो अच्छा नहीं।
हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं, उनके लिए सही नहीं है।
इसके लिए जो मच्छी साइज के हिसाब से अगर रखा और बाद में ज़्यादा बढ़ने वाला नहीं है तो बाउल में रखा तो ठीक है।
हाँ ये तो दोस्तों जैसे हमने बाउल कवर किए, बहुत सारे हमारे जो व्यूअर्स हैं वो टर्टल रखना पसंद करते हैं, तो ऐसे टर्टल ट्रे भी आते हैं, तो वो भी यहाँ से आप बाय कर सकते हो। एक ऐसे छोटे से टर्टल के लिए ठीक है, बेबीज़ रहते हैं, वो बड़े टर्टल के लिए आपको अच्छा खासा आपको सेटअप उनको देना ही पड़ता है। तो एक बेबी टर्टल के लिए सही है, पर जैसे उनका साइज़ बढ़ेगा तो उनको एक प्रॉपर आप एक एनवायरनमेंट आप दे सकते हो एज़ पर जो साइज़ रहेगा उनके हिसाब से। पर ये फॉर अ टेम्परेरी बेसिस ऐसे बड़े भी यहाँ पे ट्रे अवेलेबल है, ये देखो छोटे भी ट्रे अवेलेबल है, मीडियम साइज़ में भी ट्रे अवेलेबल है, तो टर्टल के लिए भी है यहाँ पे ट्रेज अवेलेबल। विवेक सर, तो काफ़ी अच्छा लगा आपसे बात करके। imported tank है, बाद में यहाँ पे अलग अलग शेप में साइज़ में टैंक है, moulded tank है, बाद में ट्रेज है, बाउल कवर करके काफ़ी अच्छा लगा। किसी को भी रिक्वायरमेंट रहेगी तो ज़रूर आपको कॉल करेंगे। सर डिलीवरी का कैसे क्या रहेगा?
जैसे जहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन का सर्विस अवेलेबल है, मीन्स हम अभी ratnagiri में है तो ratnagiri से नज़दीक से विलेज एरिया सिटी जो है वहाँ पे तो जाएगा ही। और जहाँ पे ट्रांसपोर्ट इजीली अवेलेबल है, ये जहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन के लिए ये भेज सकते हैं वहाँ पे हम भेजने का ज़रूर कोशिश करेंगे।
यस यस
मैक्सिमम ऑर्डर्स हम कवर करने का कोशिश करेंगे।
यस। तो Suyash sir thank you again, आपने इनवाइट किया और आपके पास जो स्टॉक है imported tank का वो आपने कवर करने के लिए मौका दिया, तहे दिल से शुक्रिया। हम लोग मिलेंगे ऐसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक मुझे आप इजाज़त दे दो इस वीडियो को एंड करने की।
इजाज़त है।
तो दोस्तों ये था वीडियो suyash aquarium का था, जिसमें हमने अलग अलग वेराइटीज़ के टैंक्स है वो कवर किए हैं। अगर आपको कोई भी रिक्वायरमेंट रहेगी तो ज़रूर आप इनको कांटेक्ट कर सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में सारे नंबर्स है suyash aquarium के वो मेंशन किए हुए हैं। काफ़ी आपको अलग अलग रेंज के हमने टैंक है वो दिखाए हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, हेल्पफुल लगा रहेगा। अभी इस वीडियो को यहाँ पे मैं एंड करता हूँ। मैं आशा करता हूँ कि अपने वीडियो है वो एंजॉय किया रहेगा। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग और अच्छे खासे टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों take care everyone and bye.